मेरे प्यारे साथियों नमस्कार। आज के वीडियो में राजस्थान जीके के 25 बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न लेके और ये सभी प्रश्न एग्जाम की दृष्टि से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। साथ ही रोजाना राजस्थान जीके के ऐसे वीडियो पाना चाहते हैं चैनल को आज ही सब्सक्राइब जरूर कर लें। आपको डेली राजस्थान जीके के important question की क्लासेज मिलती रहेगी। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, भारत का पहला सौर्य उद्यान कहाँ बनाया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम की दृष्टि से आप लोग याद कर लीजिएगा। भारत का पहला सौर्य उद्यान जो कि राजस्थान में कौन से जिले में बनाया गया था, जल्दी से आप लोग उत्तर बताइए। तो ये झुंझुनू के अंदर कहाँ पे? दोरासर में, ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं, प्रदेश का कौन सा रेलवे स्टेशन पहला ऑल वुमेन रेलवे स्टेशन बना था? प्रदेश का कौन सा रेलवे स्टेशन पहला ओ ऑल वुमेन रेलवे स्टेशन बना था, यानी राजस्थान का पहला ऑल वुमेन रेलवे स्टेशन जो कि गांधीनगर जयपुर, ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करते हैं, तेरह सितंबर 2018 को राज्य के किस स्थान पे प्रदेश की पहली लॉयन सफारी का उद्घाटन किया गया? कब किया गया? तेरह सितंबर 2018 को राजस्थान की पहली लॉयन सफारी का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? नाहरगढ़ बायोलॉजिकल पार्क के अंदर, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न आप लोग याद कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं, राजस्थान में अकाल से जुड़ी कहावत कोरिया शब्द का अर्थ आपको बताना। ये प्रश्न एग्जाम में बहुत बार रिपीट हो चुका है, आप लोग याद कर लीजिएगा कि राजस्थान के अंदर अकाल से जुड़ी हुई कहावत है कोरिया, जिसका अर्थ आपको बताना है। तो अर्ध अकाल इसका अर्थ है। देखिए ना तो अकाल है और ना ही जो है उपजाऊपन है, तो यहाँ पे अर्ध अकाल है, ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करते हैं, किस विद्वान ने सूखा व अकाल को राजस्थान का प्राकृतिक रोग की संज्ञा दी है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये प्रश्न भी कई बार रिपीट हो चुका है और वीडियो के अंत में आप सभी से एक इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछा जाएगा, उसका भी आप लोग उत्तर दीजिएगा और ये भी बताइएगा कि पच्चीस में से आपके कितने सही हुए, इससे आपकी प्रैक्टिस ही हो जाएगी और आपको पता लग जाएगा कि आपकी तैयारी कैसी। आप लोग हर एक क्वेश्चन का आंसर जरूर कॉमेंट कीजिएगा। तो किस विद्वान ने सूखा व अकाल को राजस्थान का प्राकृतिक रोग की संज्ञा दी थी? तो कर्नल टोड, ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं, राजस्थान राज्य में एशिया की सबसे बड़ी ऊन मंडी कौन सी है? राजस्थान राज्य में एशिया की सबसे बड़ी ऊन मंडी जो कि बीकानेर के अंदर है, ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। बीकानेर में एशिया की सबसे बड़ी ऊन मंडी है। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करते हैं, निम्न में से राजस्थान राज्य में तिलहनों का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में होता है? राजस्थान राज्य में तिलहनों का सर्वाधिक उत्पादन जो कि गंगानगर के अंदर होता है, ऑप्शन बी टिक कर दीजिएगा, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर एट की बात करते हैं, राजस्थान राज्य खनिज विकास निगम लिमिटेड द्वारा संचालित जिप्सम उत्पादन की सबसे बड़ी खान राजस्थान के द्वारा जो है राजस्थान सरकार के द्वारा राजस्थान राज्य खनिज विकास निगम लिमिटेड द्वारा जिप्सम उत्पादन की सबसे बड़ी खान कहाँ पे है? तो ये बिसरासर के अंदर है, जावर में नहीं है। ऑप्शन बी इस सही रहेगा, बिसरासर के अंदर है। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करते हैं, निम्न में से खनिजों के संदर्भ में राजस्थान को कहा जाता है। खनिजों के संदर्भ में राजस्थान को क्या कहा जाता है? अजायब घर। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करते हैं, निम्न में से राजस्थान का प्रथम प्रजामंडल कौन सा है? राजस्थान का पहला प्रजामंडल कौन सा है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इजी क्वेश्चन है, लेकिन एग्जाम में कई बार ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं अक्सर। तो जयपुर प्रजामंडल जो कि राजस्थान का पहला प्रजामंडल था, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करें, मेवाड़ का वर्तमान शासक का लेखक कौन? निम्न में से मेवाड़ का वर्तमान शासक जो कि बहुत फेमस है और इसका लेखक है माणिक्य लाल वर्मा, ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। और मेवाड़ का भीष्म पितामह किसे कहा जाता है, आप लोग बताइएगा उत्तर। राजस्थान राज्य के झालावाड़ जिले का सिरोंज क्षेत्र मध्य प्रदेश में कब मिला दिया गया? एग्जाम में बहुत बार रिपीट हो चुका है, बहुत अच्छा प्रश्न है कि राजस्थान का जो सिरोंज क्षेत्र है वो मध्य प्रदेश में कब मिला दिया गया और ये झालावाड़ जिले का एक सिरोंज क्षेत्र था जो कि मध्य प्रदेश में मिलाया गया था। कब मिलाया गया था? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करें, राजस्थान में पाली का नाना क्राफ्ट क्षेत्र प्रसिद्ध है। पाली का नाना क्राफ्ट क्षेत्र जो कि किस लिए प्रसिद्ध है? राजस्थान जीके के ऐसे important question पाना चाहते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो पाली का नाना क्राफ्ट क्षेत्र जो कि टंगस्टन के लिए फेमस है, ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करें, राजस्थान की वह फसल जो भूमि संरक्षी फसल की श्रेणी में आती है। निम्न में से राजस्थान की कौन सी ऐसी फसल है जो भूमि संरक्षी का कार्य करती है, भूमि संरक्षी फसल के रूप में जानी जाती है, जो कि उड़द है। ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करें, राजस्थान राज्य में टायर ट्यूब बनाने का सबसे बड़ा कारखाना एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है। आज के वीडियो में वही प्रश्न है जो या, या तो एग्जाम में कई बार पूछे गए या फिर एग्जाम की दृष्टि से आगे पूछे जा सकते हैं। तो टायर ट्यूब बनाने का सबसे बड़ा कारखाना जो कि राजस्थान के अंदर कांकरोली के अंदर है, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करें, राजस्थान राज्य का कौन सा जिला खस व इत्र उद्योग के लिए फेमस है? राजस्थान का कौन सा जिला जो कि खस और इत्र दोनों के लिए फेमस है या फिर खस और इत्र उद्योग के लिए फेमस है? तो सवाई माधोपुर है और दूसरा भरतपुर है। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। ये दोनों जिले खस और इत्र के लिए फेमस है।
क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात करें, राजस्थान में पीतल पे मीनाकारी किस लिए प्रसिद्ध है? राजस्थान में पीतल पर मीनाकारी के लिए फेमस जिला आपको बताना है कौन सा कौन सा जिला जो कि पीतल पे मीनाकारी के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। एक तो पाली है और दूसरा अलवर है। ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा, अलवर और पाली। क्वेश्चन नंबर एटीन की बात करें, राजस्थान में मिट्टी के खिलौनों के लिए चर्चित जिला, मिट्टी के खिलौने किस जिले के फेमस है, कौन से जिले में मिट्टी के खिलौने सबसे ज़्यादा बिकते या बनाए जाते हैं? तो नागौर के अंदर है। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात करते हैं, सूखे की सबसे कम आवृत्ति राजस्थान में किस जिले में रही है? सूखे की सबसे कम आवृत्ति राजस्थान में किस जिले में रही है? सिरोही, पाली, चित्तौड़गढ़ या बांसवाड़ा? तो सूखे की सबसे कम आवृत्ति चित्तौड़गढ़ में रही है। ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बीस की बात करें, सूखे की सर्वाधिक आवृत्ति राजस्थान में किस जिले में हुई है? सूखे की सर्वाधिक आवृत्ति जो कि जैसलमेर के अंदर, आप जानते हैं सबसे ज़्यादा बेकार भूमि जैसलमेर में है और इसीलिए बारिश भी सबसे ज़्यादा विषमता भी जैसलमेर में रहती है, तो ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा, इसीलिए वहाँ पे सूखा पड़ता है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस की बात करें, करौली प्रजामंडल की स्थापना 1938 में किसके द्वारा की गई? करौली प्रजामंडल की स्थापना 1938 में किसके द्वारा की गई? आपको सभी प्रजामंडल की स्थापना कब हुई, किसने की, वो चीज़ें आपको याद होनी चाहिए, कितने प्रजामंडल है, सारी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। मान लो एक प्रश्न भी अगर पूछा जाता है तो आपके दो नंबर पक्के हो सकते हैं। तो 1938 में करौली प्रजामंडल की स्थापना त्रिलोक चंद माथुर ने की थी। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बाईस की बात करें, निम्न में से उत्पादन क्षमता की दृष्टि से राजस्थान का सबसे बड़ा सीमेंट कारखाना, उत्पादन क्षमता की दृष्टि से राजस्थान का सबसे बड़ा सीमेंट कारखाना है श्री सीमेंट। श्री सीमेंट की फैक्ट्रियां बहुत है राजस्थान में, ठीक है। तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि सबसे बड़ा सीमेंट कारखाना जो कि श्री सीमेंट राजस्थान के अंदर है। ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेईस की बात करें, जैसलमेर जिले में प्राकृतिक गैस के नए विशाल भंडार कहाँ पे मिले हैं? जैसलमेर जिले के अंदर प्राकृतिक गैस के भंडार पाए गए हैं जो कि डांडेवाला में। ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस की बात करें, लावा ठिकाने को जयपुर रियासत में कब शामिल किया गया? लावे ठिकाने को, सॉरी लावा ठिकाने को जयपुर रियासत में कब शामिल किया गया था? उन्नीस सौ सैंतालीस या अड़तालीस के अंदर। तो जुलाई 1948 में लावा ठिकाने को जयपुर में शामिल किया गया था। ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस की बात करें, 1938 ईस्वी में स्थापित मेवाड़ प्रजामंडल का प्रथम अध्यक्ष कौन बना था? देखिए प्रजामंडल पे क्वेश्चन बनते हैं। मेवाड़ प्रजामंडल का जो 1938 ईस्वी में स्थापित होने के बाद जो है प्रथम अध्यक्ष कौन बना था? तो बलवंत सिंह पहले अध्यक्ष थे मेवाड़ प्रजामंडल के। उन ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। कब स्थापना हुई? 1938 में।
अब बात करते हैं वीडियो के अंत में आप सभी से एक इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछा जा रहा है, इसका आप लोग उत्तर ज़रूर दीजिएगा। अगर आपको उत्तर नहीं पता तो भी आप लोग कोशिश कीजिएगा, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। राजस्थान का मैनचेस्टर व अभ्रक की नगरी किस ज़िले को कहा जाता है, और ये भी बताइएगा कि 25 में से आपके कितने से भी ईमानदारी से कमेंट कीजिएगा। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक कर देना, कोई राय या सुझाव देना हो तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं, कोई डाउट हो तो आप लोग कमेंट कीजिएगा। किसी भी क्वेश्चन को लेके कोई राय देना हो तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और सब्सक्राइब जरूर कर लेना। आपको डेली राजस्थान जीके के important question के वीडियो मिलते रहेंगे और डेली क्लासेस पाने के लिए सब्सक्राइब करके पास में घंटी बनी है उसको ज़रूर दबा लें। Thank you and best of luck.